नमस्कार दोस्तों, आपके बीच एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। आज हम पढ़ने वाले हैं विलोम शब्द। साथियों, ज़्यादातर विद्यार्थी इस टॉपिक को हल्के में लेते हैं, कई बार आसान क्वेश्चन भी गलत कर देते हैं। तो आज हम नियम के साथ विलोम शब्द पढ़ने वाले हैं। ये क्लास देखने के बाद कोई भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करेंगे, तो बने रहे मेरे साथ। स्टार्ट करते हैं साथियों आज की क्लास। विलोम शब्द। अब विलोम का पहले वी प्लस लोम, ये वी इसमें क्या आ गया? उपसर्ग, और लोम किससे? लोम का अर्थ क्या होता है साथियों? लोम का अर्थ होता है रोम, रोम, केश, बाल, इस रोम के अर्थ होते हैं। अब विलोम शब्द की परिभाषा देखते हैं। परिभाषा क्या है साथियों, देखें, जो शब्द परस्पर विपरीत अर्थ व्यक्त करते हैं, क्या करते हैं? विपरीत अर्थ व्यक्त करते हैं, उन्हें एक दूसरे का विलोम कहा जाता है। अब शब्द आ गया यहाँ पे विपरीत, तो विपरीत का विलोम शब्द क्या होगा? तो विपरीत का विलोम शब्द होगा साथियों अनुकूल। क्या होगा? अनुकूल। अब देखें जैसे कि विलोम का अगर विलोम शब्द होगा तो वो क्या होगा? अनुलोम। और अगर अनुलोम शब्द आ जाता है उसका विलोम शब्द क्या होगा? वो होगा प्रतिलोम। वो क्या होगा? प्रतिलोम। ये ध्यान रखना है। अब देखें इसके प्रकार कि विलोम शब्द के सामान्यतः दो प्रकार होते हैं। विलोम शब्द के प्रकार कितने होते हैं? सामान्यतः दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? सामान्य विलोम कौन से होते हैं? जो शब्द अपने सामान्य अर्थों से विरोधी भाव व्यक्त करते हैं। विरोध का भाव व्यक्त हो, सामान्य अर्थ हो, सामान्य अर्थों में जिसको हम यूज करते हैं, जैसे ठंडा, गर्म, रात, दिन, इस तरीके के शब्द। दूसरा इसमें जो प्रकार है वो है साथियों निर्मित विलोम। निर्मित का मतलब किसी के द्वारा बना हुआ शब्द। अब कैसे? निर्मित विलोम वे हैं जिनका निर्माण मूल शब्द में उपसर्ग या प्रत्यय आदि जोड़कर किया जाता है। क्या जोड़ करके? उपसर्ग या प्रत्यय। कैसे देखें, जैसे शब्द आया यश, और यश का विलोम शब्द क्या बना? अपयश। तो ये अप, ये क्या बन गया? अप क्या आ गया? यहाँ पे उपसर्ग आ गया। यहाँ पे किसका निर्माण हुआ? उपसर्ग से। इस शब्द का निर्माण किससे हुआ? उपसर्ग से। अब शब्द आ गया लघुता, लघुता, तो यहाँ पे क्या बना? गुरुता। तो इसमें ता लगा हुआ है, अंत में क्या लगा हुआ है? ता। तो ये क्या है? प्रत्यय। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो मूल शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय लगने के बाद भी विलोम शब्द बन सकते हैं। आगे देखें, अब विलोम शब्द बनाने के नियम कि विलोम शब्द बनते कैसे हैं। कई बार क्या होता है साथियों कि क्वेश्चन आ गया, जैसे मान लो आपको दे दिया कपूत, और कपूत का आज, आ, कपूत का सपूत होता है, लेकिन वहां पे सुपुत्र दे दिया, तो आप सुपुत्र नहीं कर सकते क्योंकि वो नियम के अनुसार नहीं है। अगर तत्सम है तो तत्सम के अनुसार करेंगे, अगर तद्भव है तो तद्भव के अनुसार करेंगे, उपसर्ग है तो उपसर्ग के अनुसार करेंगे, और अगर उसमें प्रत्यय लगा हुआ है तो प्रत्यय के अनुसार करेंगे, अगर वो विदेशी शब्द है तो विदेशी शब्द ही उसमें इस्तेमाल करेंगे। वो सारी बातें हम देखने वाले हैं। तो देखें, पहला पक्षों की विविधता के आधार पे। अब देखें पक्ष के विविधता के आधार पे कैसे, जैसे शब्द एक ही है राजा, सब में देखिए राजा है, लेकिन राजा का रानी भी होता है। वो किस अर्थ में होता है? वो पति पत्नी के संबंध में या लिंग के अनुसार। तो लिंग के अनुसार अगर राजा का क्या होगा, रानी। और अगर गुण के आधार पे पूछे जैसे शासक या शासित, तो राजा का क्या होगा, प्रजा। ये दूसरा है। तीसरा इसमें राजा का रंक, ये धनी या निर्धन अवस्था होती है या संबंध होता है उस अवस्था के अनुसार। ये किसके अनुसार? अवस्था के आधार पे या अवस्था के अनुसार राजा या रंक, इस तरीके से कर सकते हैं। फिर देखिए इसमें है उपसर्गों के आधार पे। अब जो हम देखने वाले हैं वो विपरा विलोम शब्द, वो किस पे देखेंगे? उपसर्ग के आधार पे। तो इसमें उपसर्ग में निषेधात्मक मानी नहीं वाले, नकारात्मक वाले जो उपसर्ग हैं वो कौन कौन से हैं और उनसे कैसे विलोम शब्द बनते हैं वो देखेंगे। जैसे अ है, अन है, अप है, निर है, निस है, वी है, प्रति है। देखें जैसे पहले अ हम क्या लेंगे, अ उपसर्ग वाले लेते हैं। जैसे सत्य है तो ये किससे, सत्य का विलोम क्या बना? असत्य। ये अ क्या आ गया इसमें, उपसर्ग आ गया। चेतन विलोम शब्द क्या बना? अचेतन। ये किससे मिलके बना? ये अ, अ उपसर्ग से मिलके बना। परिग्रह क्या बना? अपरिग्रह। इसका विलोम क्या होगा? अपरिग्रह। तो ये अ से अ उपसर्ग से मिलके बना। ऐसे ही आगे देखेंगे, इसमें दूसरा है अन। ये इंपॉर्टेंट है साथियों, ये परीक्षा में इस तरीके के क्वेश्चन इसमें से कई बार पूछे गए हैं, तो ये ध्यान रखना है अपने को कि उपसर्ग का प्रयोग स्वर के साथ किया जाता है। उपसर्ग का प्रयोग स्वर के साथ कैसे करेंगे जिससे वो विलोम बन जाए। अब देखें कैसे, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं उचित है, तो ये क्या है, वो क्या है यहाँ पे, ये स्वर है, और स्वर को किस तरीके से अन में बदलेंगे, देखिए अनुचित, उचित का क्या हो गया, अनुचित, तो ये अन आ गया। तो उचित की अगर आप इसमें उपसर्ग निकलेगा तो वो अन प्लस उचित निकलेगा, ये भी अपने को विशेष तौर से ध्यान रखना है। अन प्लस उचित, कई बच्चे इसमें अनु कर देते हैं जो अपने को नहीं करना है। इसमें उ आ गया पहले, इसके बाद देखिए ए, ये क्या है, ए स्वर है, एक, एक का क्या बना, अनेक, ये बन गया अनेक। इसमें भी क्या है, अन उपसर्ग है, अन, अन प्लस एक। ऐसे ही आदर, आ आ गया यहाँ पे, आदर का क्या बना, अनादर, तो ये क्या बन गया, अन प्लस आदर, अन प्लस आदर। ऐसे इच्छा, यहाँ पे क्या है? उपसर्ग है, ई एन सॉरी स्वर है, और स्वर किसमें बदल रहा है? यहाँ पे अन में। किसमें बदल रहा है? अन में, अनिच्छा। तो इसमें क्या होगा? अन प्लस इच्छा। ऐसे ही ईप्सित, ये इंपॉर्टेंट है, ये आया हुआ है पेपर में। ये वैसे तो सारे जो शब्द हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन ये आया हुआ है ईप्सित। ईप्सित का क्या, क्या होगा? अनिप्सित। इसमें क्या होगा? अन प्लस ईप्सित। इस तरीके से बना लेंगे। औपचारिक, औपचारिक का क्या बना? अनौपचारिक। तो ये क्या हो जाएगा? अन प्लस औपचारिक। और इसकी भी, इसके भी टुकड़े हो सकते हैं, उपचार प्लस इक, उपचार प्लस इक। इसमें कौन सा प्रत्यय? इक है। अब देखें निर के अनुसार कि निर अगर आता है तो वो किसमें? ए या आ उपसर्ग के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, या, या तो यहाँ पे क्या मिला? ए या मिलेगा आपको आ, तो वो किसमें बदल रहा है? निर में। जैसे अपराध, अपराध किसमें बदला? ये बदला निर, निरपराध। किसमें बदला? निरपराध। आदर, निरादर, ये निर में बदल गया। और अगर निरादर आ जाए तो उसका क्या बन जाएगा? सादर। ये क्यों क्यों बन रहा है यहाँ पे, ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे उपसर्ग का उत्तर हमें उपसर्ग से ही देना है, ठीक है। आदर का निरादर, निरादर का सादर, इस तरीके से। आशा, आशा का क्या होगा? निराशा। आमिष, निरामिष, और निरामिष का आ जाएगा सामिष। इस तरीके से बना लेंगे। फिर है इसमें निस उपसर्ग, छल निश्चल, पाप निष्पाप, काम निष्काम, और अगर निष्काम आए तो वो सकाम हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि इसमें निस उपसर्ग है, तो उपसर्ग का उत्तर हमें किससे देना है? उपसर्ग से ही। तो ये सकाम उपसर्ग से आ गया। वी, वी के देखें, पक्ष विपक्ष, सम विषम, सब में वी आ रहा है, वी उपसर्ग, देश विदेश, इस तरीके से देख लेंगे। आगे देखें, फिर इसमें निषेधात्मक में दो और बच गए, एक तो प्रति, तो प्रति का क्या हो जाएगा? क्रिया का क्या बनेगा? प्रतिक्रिया। यहाँ पे देखो प्रति आ गया। आशा का क्या बनेगा? प्रत्याशा, प्रति प्लस आशा, प्रति प्लस आशा। इसमें संधि कौन सी है? इसमें यण संधि है। कौन सी है? यण संधि। आगे देखें, घात प्रतिघात। अब अप उपसर्ग क्या है? अप। तो अप यस का क्या बना? अपयस। उत्कर्ष का क्या बना? अपकर्ष। सब में देखो अप अप आ रहा है, यहाँ पे भी अप है, यहाँ पे भी अप है। मान का क्या हो गया? अपमान। मान का क्या बना? अपमान। अब देखेंगे शब्द स्वरूप के अनुसार विलोम किस तरीके से, कि अगर तत्सम शब्द है तो उसका क्या होगा? तत्सम। और तद्भव शब्द है तो उसका विलोम क्या होगा? तद्भव होगा। ये ध्यान रखना है। अगर आपको ध्यान रखना है परीक्षा में कि एग्जामिनर किस तरीके से पूछ रहा है, अगर वो आपको तत्सम दे रहा है, तत्सम शब्द है, तो उसका विलोम भी आपको तत्सम ही देना है। जैसे मैंने आपको बताया, शब्द हमने लिया कपूत, तो कपूत का सपूत होता है, है ना। अगर यहाँ पे आप सुपुत्र करते हैं, क्योंकि ऑप्शन में आपको सुपुत्र भी मिलेगा, अगर आप सुपुत्र कर, करते हैं तो वो गलत है। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये क्या है, ये तत्सम है, सॉरी तद्भव है। ये क्या है? तद्भव है। तो इसका उत्तर किससे देंगे हम? तद्भव से ही देंगे, ना कि तत्सम से। तो देखें, ऐसे शब्द लेके आया हूं। आर्द्र, आर्द्र का क्या हो जाएगा? शुष्क। ये क्या है? ये तत्सम है, तो ये भी तत्सम है। काला, गोरा। अब यहां पे देखिए स्याह, सफेद, तो इस स्याह का अर्थ क्या होता है? ये भी काला होता है, ये भी क्या होता है? काला। लेकिन यहाँ पे स्याह का अगर आप गोरा कर देंगे, यहाँ पे क्या कर देंगे, सफेद की जगह गोरा कर देंगे, तो गलत है। क्यों? क्योंकि ये जो शब्द है स्याह और सफेद है, ये विदेशी शब्द है। अगर विदेशी शब्द है तो हम विदेशी शब्द के साथ ही उसका विलोम मैच करेंगे, ठीक है। कपूत, ये आ गया, देखिए यहाँ पे कपूत का क्या होगा? सपूत। और कुपुत्र होगा तो सुपुत्र होगा। कुपुत्र का आप सपूत नहीं कर सकते। कुपुत्र का आप सपूत क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि कुपुत्र है वो तद्भव है, तो इसका उत्तर जो आएगा विलोम वो किस में आएगा? वो भी आपका तद्भव में ही आएगा। गीला, सूखा, इसमें और भी ले सकते हैं, गीला, गीला और सूखा। और इसके अलावा इसमें दूसरा जो है, जैसे मैंने लिया नम, नम का क्या बन गया? खुश्क। नम का क्या बना? खुश्क। तो ये विदेशी हैं, तो इसका हमने किससे ले लिया? किससे ले लिया कि अगर ये विदेशी शब्द है तो विदेशी से ही ले लिया, अगर उर्दू का है तो उर्दू से ही, अरबी का है तो अरबी से ही, फारसी का है तो फारसी से ही, इस तरीके से। अब देखें एक शब्द जैसे आया कृष्ण, कृष्ण का क्या बना? शुक्ल। ये क्या है? ये क्या है? ये तत्सम है, तो ये भी तत्सम में आ गया। कृष्ण का क्या बना? शुष्क। एक शब्द आया जैसे श्वेत, श्वेत का क्या बना? श्याम। श्वेत क्या होता है? सफेद। श्याम क्या होता है? काला। तो जैसा शब्द है वैसा ही विलोम शब्द बनेगा। उस शब्द की प्रकृति क्या है? वो तत्सम है, तद्भव है, या किसी उपसर्ग में आ रहा है, उपसर्ग का उत्तर भी अपने को क्या देना है? उपसर्ग से ही। और अगर प्रत्यय है तो प्रत्यय का उत्तर किससे देना है? प्रत्यय से ही। आगे देखें, संज्ञा शब्द का विलोम संज्ञा शब्द ही होगा। अब दूसरा नियम क्या कहता है यहाँ पे, अगर संज्ञा शब्द है तो उसका विलोम क्या होगा? संज्ञा ही होगा। और विशेषण है तो विशेषण का क्या होगा? विशेषण ही विलोम शब्द होगा। देखें, सुंदर का क्या बना यहाँ पे? कुरूप। सुंदर का क्या बना? कुरूप। काला, सफेद।
यहाँ पे ये काला सफेद आ गया, लेकिन यहाँ पे काला क्या आएगा? गोरा आएगा। यहाँ पे क्या आएगा? गोरा, ठीक है। यौवन, यौवन का क्या आएगा? बुढ़ापा। पाप, पुण्य, खट्टा मीठा। अब जैसे ये आ गया खट्टा मीठा, तो खट्टा क्या है? खट्टा यहाँ पे विशेषण है। खट्टा क्या है? ये विशेषण है। तो विशेषण का उत्तर किससे बना? विशेषण से। ये खटास आ गई, इसमें कौन सी संज्ञा है? ये भाववाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है। तो इसका उत्तर किससे आया? संज्ञा का उत्तर संज्ञा से ही, खटास मिठास, ना कि खट्टा का मिठास नहीं कर सकते, क्योंकि खट्टा शब्द है वो विशेषण है, तो उसका उत्तर भी किस में आएगा? विलोम किस में बनेगा? विशेषण में ही बनेगा। ये विशेष तौर से अपने को ध्यान रखना है, और ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर परीक्षा में डालता ही डालता है, जिससे आप वो गलतियां करो। आगे देखें, अब प्रत्ययों के आधार पे, किसके आधार पे? प्रत्ययों के आधार पे विलोम। देखिए लघुता, यहाँ पे अंत में क्या है? ता, तो यहाँ पे भी अंत में क्या है? ता। तो ऐसे ही लघुता गुरुता, तो अंत में अपने को देखना है, अगर प्रत्यय जो लगा हुआ है उसी से बनेगा। जैसे लघिमा क्या बन गया? गरिमा। इसमें क्या है? ईमा, इसमें भी ईमा। लाघव गौरव, ये लाघव लघु, लाघव का क्या होगा? लघु प्लस ए। गौरव, अब आ गया यहाँ पे गौरव, तो गौरव का क्या होगा? गुरु प्लस ए, ठीक है। अब देखें लघुतर गुरुतर, इस तरीके से प्रत्यय के अनुसार ही विलोम शब्द बनते हैं। फिर है सप्रयोग के आधार पे, जैसे काला आदमी, हमने जोड़ दिया काला आदमी तो गोरा आदमी, ऐसे ही काला कपड़ा तो सफ़ेद कपड़ा, या इस तरीके से आ जाएगा। फिर संरचना के आधार पे देखिए, अब संरचना के आधार पे जैसे शब्द एक ही है उपयोग, शब्द एक ही है उपयोग, लेकिन उपयोग को हम किस में बदल रहे हैं? यहाँ पे अनुपयोग में बदल रहे हैं, और ये उपयोग है वो दुरुपयोग में बदल रहे हैं। तो दुरुपयोग में साथियों कितने उपसर्ग हैं? दुर प्लस उप प्लस योग। ऐसे ही इसमें अन, अन प्लस उप प्लस योग। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे साथियों, विलोम शब्द बना लेंगे। तो आज का सेशन यहीं खत्म करते हैं साथियों, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। अगर मेरे भाव आप तक पहुंच पाए हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय हिंदी।